नमस्कार किसान भाईयो मैं एजे कुमार विमल आप सबी लोगों का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल एगरी गार्डन किशुद्धन में किसान भाईयो ये देख रहे हैं ताइवान जाइन किंग और जश्ट उसके पीछे लगा हुआ है सूपा नेपियर फोर चारा है जानवरों के लिए सबसे बेस्ट क्वाल्टी का ये चारा है अब आप ये देख लीजे जानवर हैं हमारे यहां और इनको खुला सिब टहलने के लिए थोड़ा छोड़ा गया है और इन्होंने देखिए ये देखिए ये देखिए कितना भर-भर के मुचर रही है ये है ताइवान जान किंग क्रास की क्वाल्टी और अभी तो ये गंदी दिख रही है कि इसकी क्वाल्टी की बात की जाए तो लगबग लगबग दो साल की पड़िया है और बहुत ही खुबशूरत है और आपको बॉड़ी में देखिए कितनी चमक दिख रही है ये देख पुए पीज पलबद को चारे को लगाकर आप लोग भी अपने जानवरों को मजबूत कर सकते हों और जानवरों का पेड भर सकते हों या भी इनको सिप टहलने के लिए कर छोड़ा गया है तो इस चारे को लगाईए यहां का दिखे थोड़ा चारा इन्होंने चर दिया है तो थोड़ा सा नुकसान हो गया है बाकी आगे बिलकुल मेच्योर बीज हमारे हाँ तैयार है हमारे हाँ लगभग लगभग 3-4 लाग तक बीज उपलब्द है बिल्कुल मिचोर बीज उपलब्द है तो बारिस की सम्भावनाएं बिल्कुल मौसम साफ साफ दिख रहा है और अपने खेतों की जो फार्मर ने तैयरी नहीं की है वो तैयरी कर ले और जिस भी फार्मर को यह ने पियर का कलम लगाना है वो हमारे हां से संपर कर सकता है और एक बात किसान भाईयो जो लोग जो है बीज बीज के लिए कोसिस करते हैं कि हमको बीज मिल जाए तो ने पियर का जो अच्छी क्वाल्टी है उसमें ने पियर का बीज नहीं आता है इ इसकी कलम इतनी जबजस्त है कि आप इसको अगर आप लगा देते हैं तो जर्विनेशन तो 100% होना है और बीज की जो क्वाल्टी है बीज में गारंटी नहीं कि क्या आपको वो दे रहे हैं क्या दे रहे हैं और कैसा पौधा है कैसा नहीं है लेकिन कलम की क्वाल्टी आप देख सकते हैं तो इस चारे को लगाईए और लगा कर आप दूद की मातरा बढ़ा सकते हैं अब ये मैं वीडियो भी बना रहा हूँ और ये इन जानवरों को भगा बिना हूँ तो कोसिस करिए कि जानवरों को चरने मत दीजे अगर चर लेते हैं तो वहाँ से उठना यानि बढ़ना खतम हो जाता फिर आपको नीचे से कट करना पड़ता है उसकी बाद से पौधा फिर नया निकलता है तो हमारे हाँ बहुत ही जादा मात्रा में बीज उपलब्द है यानि कलम उपलब्द है जिस भी फार्मर को चाहिए वो हमारे हाँ से संपर कर सकता है और यह जो आप देख रहे हैं उपर पीला पीला दिख रहा है यह गर्मी के कारण है गर्मियां बहुत जादा पड़ रही है और इसमें जो है यह बिल्कुल मेश्योर हो गई है पक कर तयार हो गई है इसलिए आपको ऐसी देख रही है तो खेतों में आप तयारियां चालू कर दीजे और इस चारे को लगाईए और लगाने के लिए जो है पहले खेत को आप बढ़िहा से भुर भुरा जुताई करा लीजे पलेवा देकर और उसकी बाद कलम का ओडर दीजे कलम जैसे ही आप ओडर देंगे आपको जो है दो से तीन चार दिन में इसका जो हम बीज उपलत करा देंगे ये देखे यहाँ पे कुछ लगाया गया है लेकिन फिर भी जानवरों ने इसको चर दिया